कि अभूट करते हैं अपना पहला यह व्यांड़ा पिसोड यह अपन्ते ने करूंगा ठीक है मतलब उसमें क्या बताऊंगा एक टॉपिक बताऊंगा बिल्कुल एक कॉंसेप्ट बताऊंगो टॉपिक तॉपिक टॉपिक भुब बड़ा होता है एक concept बताऊंगा जिसका question आपने देखा होगा बतलब एक्जाम में पक्का आता होगा आप 100% मेरे साथ सहमत भी होगे कि हां इसका question आता होगा आपने bond order of diatomic molecule देखा है पक्का देखा होगा क्योंकि आपने कितने question देखोंगे ऐसे कि O2 O2 फ्लस 2 क्षोढ़ानसister बत्सक्राइश कर्याइसे question आपको शाल होगा होगेо इनके मल्स किया जाता है क्योंकि फोर्मूला 1 upon two number of bonding electron यह फोर्मूला लगाते रहते हैं और और यह थो अब जाते हैं क्योंकि कभी-कभी क्योंकि पता चलता है कि हमारा M.O. 14 से 14 इलेक्ट्रों बाले के लिए अलग हो जाता है और 14 इलेक्ट्रों से नीचे वाले के लिए अलग हो जाता है, ऐसा भी आपने बढ़ा होगा, ठीक है, mixing की वज़े से, ठीक है, आओ, लेकिन अब ये पुराना हो गया, old हो गया, पुराना हो, इस method से नहीं निकालेंगे, ये सब ऐसा कोई question आएगा, इस method से बिलकुल नहीं कर 4, 5, 6, 7, 8, बिलकुल जैसे मैं लिख रहा हूँ, ऐसी लिखनी है, 9, 10, 11, 12, थोड़ा उचा बना लो, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, ठीक है, देखो, ये जो भी मैंने numbering करिये, ये number लिखे है ना, actually ये number of electrons है, याद रखनो, ये क्या है, सब number of electrons है, किसी भी molecule, diatomic molecule, याद रखना, diatomic molecule है, homo, hetero, कुछ भी हो, मुझे फरक नहीं पड़ता, diatomic molecule, और कहां तक, दूसरा क्या है, 20 electrons तक, ठीक है, जनरली है 20 electrons तक, ये लिखे हो की ट्रिक, लेकिन, और ये सब जितने भी electron देखो, जितने भी ये, देख हो सा, start करो bond order लिखना, 0, 0.5, 1.0, ऊपर चलेंगे, तो 0.5 बड़े, नीचे चलेंगे, तो 0.5 गटेगा, फिर से 0.5, 1.0, 0.5, 0, 0.5, 1.0, ठीक है, 1.5, 2.0, 2.5, 3.0, ठीक है, इधर आप 2.5 कम होना है, 2.0, 1.5, नीचे करो, 1.0, इसके नीचा हो, 0.5, जीरो, आओ, apply करते हैं, क्या है, यह सही है, क्या, मत्लब kills, चही है, क्या, जो पढ़ा दिया, वो सही है, क्या, सही में, या ऐसी मज़ा कर देखो, देखते हैं. और टू का बॉन्ट ओडर ठीक है जनरली दो होता है सब को पता भी या ओग बात पता है ठीक है निकाल ले ना इससे जिसको एमो आते हैं और इससे देखते हैं एक वह में कितने लेक्टोन आठ यक्रून बिल्कुल बेसिक बता रहा हूं दूसरे वह में कितने लेक्क्रोन आउ छेखते हैं 16 एलेक्टू इलेक्ट्रों के लिए साही आ गया लाइं दूसरा देख जब लेते हैं एक और न में कितने लेक्ट्रों साथ टोडल एलेक्ट्रों में वाले का देख ले देख से जड़ा वह थी तीन वाडर और अनकी तो रहे नोगें झाल तो न कि वॉट्र की बीच में आपने पढ़ा होगा एंटू सबसे अच्छा लीविंग रूप यह सब बात करते हैं सी टू की बात करते हैं सी टू बीटू के बारे में कुछ खास बात और भी बता दूगा ठीक है जो कभी कभी एक्जाम में बहुत जादा फ्रिक्वेंटली पूछ ली जाती है की बात करते हैं एक सी में च्यालै दोशी में बारह एलेक्ट्रोन दोवनों में कितना होगा मतलब 5 और 5 तोटल दस एलेक्ट्रोन और दस एलेक्ट्रोन के लिए बॉंड ओडर कितना है याद रखना इसका 1.0 थोड़ा साफ कर लेते हैं फिर देखते हैं हाँ आरी है ने ट्रिक समझ में आरी होगी पकार होगी ठीक है यह माला question भी करा दूँगा तो कितनी थी आज के आज का पहला एपिसोड था थोड़ी सी बात करनी थी थोड़ी चीज समझानी थी इसको बढ़ाते ले जाएंगे लेवल को बढ़ाएंगे और मेरा कुछ ऐसा fix नहीं है कि मैंने आज यह bonding का topic है तो bonding के दूँगा मैं किसी भी आज एक बाइब और यानी सीद्सें के बीच में दो वागल होंतें अब बचपन से पढ़ते आरा होंगे कि पाई गोंट बिना सिगमा कि नहीं बनता है ठीक है पर देखो आपको यह पता चलेगा कि पाई बॉंड बनाते हैं ठीक है आपने ऐसा पढ़ा होता है कि पाई बॉंड हाइब्राइजेशन में पाइटिसिपेट नहीं करते हैं एक्षुली में यह आप उल्टा पढ़ते हो रिवर्स पढ़ते हो होता क्या है एक्षुल में कि हाईब्रिड और्बिटल कभी भी पाई बॉंड नहीं बनाते हैं यह होता है इसको समझने के लिए उल्टा कर देते हैं तो आप एक जगे पढ़ोगे वेंजाइन में कि जहां ह जब इनके बना दूसरा इसमें एक सिगमा और एक पाई होता है इसी तरी किसे बीटू की बात करें बीटू के बीच में सिंगल और यह जोटा है यह एक पाई बोल्ड ने जो इसका अपने बाकि कोर्ण देख ते हैं जो बहुत सारा बहुत ज्याद है confusing question होते हैं, जैसे मैं सबसे पहले, O2, O2 plus, O2 minus, O2 2 minus, O2 2 plus, इन सब का bond order लिखता हूँ, नीचे लिख दूँआ, ठीक है, O2 का bond order 16 electron, क्या हो गया, 2.0, लो इससे लिख देता हूँ, 2.0, O2 plus, O2 plus का मतलब गया, plus का मतलब एक electron निकाल लिया मैंने उससे, ठी का bond order 2.5, 2.5, O2 minus का bond order, O2 minus का मतलब, माइनस मतलब, एक electron और दे दिया, उसको मैंने, यानि, एक electron बढ़ गया, यानि, O2 में 16, O2 minus में 17 electron, 1.5, अब O2 2 minus की कहानी सुनते है, O2 2 minus का मतलब, कि एक और electron मतलब, दो electron दे दिया, इस बार मैंने उसको, यानि, total electron 18 होगे, bond order 1.0 हो गया, O2 2 plus की कहानी सुनते है, O2 मतलब 16 electron, O2 2 plus, मतलब 2 electron, उसमें से मैंने, निकाल लिया, तो 16 में से 2 निकाल लिया, कितने होगे, 14 यानि, bond order 3 2.0, आप arrange कर सकते हो इनको, बिल्कुल कर सकते, उपर electron निकलो भ Light, इसके 14 electron, इसके electron कितने होगे, 18 electron, ठीक है, इसके कितने electron होगे, 17 electron, इसके कितने electron होगे, 15 electron, 16 electron, arrange भी हो जाएगा ऐसी कोश्ण होते हैं अगला कोश्ण अब पूछ लिए आपसे सी ओ एन नो एन टू ओ टू इनके बॉंड ओडर कुछ ऐसी सी ओ छै प्लस आठ चैसे चोदे एलेक्ट्रों चोदे एलेक्ट्रों के लिए बॉंड ओडर थ्री पॉंड जीरो एन ओ साथ प्लस आठ वार्ठ साथ 15 लइक्ट के लिए बॉंड ओडर पंडर ए लेक्ट्रॉं के लिए बॉक्व बारे बॉर्ट बताता है जैसे फिलन टू हो provided उसमें एसी मुत और मिडेखा था तीन को टू 16 एलेक्ट्रों देखा था बॉंड ओडर दो ठीक है और अब कुछ भी कुछ भी अनो प्लस या नहीं अगले में घड़ ले तो अनो प्लस कोई भी कितने भी कोशन है अब हर एक होंगे बस यह यह चार्ट आना चाहिए यह याद होना चाहिए याद रखना एक बीच में कितने सिग्मा कितने पाई बॉंड होते हैं और लिखता है एक सिग्मा एक बाई और सब गलत ठीक है मतलब मैक्सिमम गला सब्तर प्रसेंट जनता फेल ठीक है और इसको देखते हैं एन्नो का मतलब क्या था एन्नो मतलब सेवन प्लस इट आठ साथ पंद्रे और एन्नो में से प्लस यानि कितने होगे 14 एलेक्ट्रों सियो प्लस आठ सब्सक्राइब क्या प्मेंस इस चोशुआध फीर फाइब ऑले का 20 फाइब खत्म करते हैं आज के आपिसोड को अगले इसएपिसोड में मिलते हैं एक नए सब्सक्राइब के साथ मैं बता रहा हूँ जल्दी से जल्दी बता दो कमेंट में कि अगला एपिसोड किस स्पाइब का चाहीं आपको क्वांतम का औयों और सी का कोडिनेशन का खॉन्स का ऑग में सबके सबके बताएंज जाएंगे त्यांके। हुआ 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 है